भी मदद मांगेंगे, नड्डा जी से भी मांगेंगे।
तो आप आगे चलकर मदद मांगेंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो आपके प्रदेश में सक्रिय है वो तो बता रही है छः महीनों में हिमाचल का काम लग गया। सुक्खू जी के नेतृत्व में बदहाली के शिकार हो गए हर मोर्चे पर, आर्थिक रूप से खस्ताहाल हो गए, कानून व्यवस्था चौपट हो गई। अभी एक मनोहर हत्याकांड के सिलसिले में पूरे जिला स्तर पर धरने दिए जा रहे हैं। क्या कहते हैं आप, वाकई हालात इतने खराब हैं?
अभी तो 20 दिन पहले शिमला म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव हुए हैं, उसमें ऐतिहासिक जीत हुई।
जी। जी।
और जो शिमला म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव है वो चुनाव चिन्ह पर होते हैं, हाथ का निशान और फूल का निशान।
जी।
तो अगर हालात इतने खराब होते तो ऐतिहासिक जीत हिमाचल की जनता हमें नहीं देती, पहली बात।
जी।
आर्थिक बदहाली और आर्थिक परिस्थितियों को समझना बहुत ज़रूरी है। हमने कहा हम उसमें बिल्कुल ठीक बोले आप, हम बदहाली के दौर से गुजरे लेकिन उसमें पार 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 पा रहे हैं। दूसरी बात, एक ऐसा हत्याकांड है हिंदुस्तान के इतिहास में जहां सभी परिवार के सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया मनोहर हत्याकांड में और तीसरे दिन हमने गिरफ्तार कर लिया, किसी को पता नहीं।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी के नेता सात दिन बाद उठकर उसमें आंदोलन की बात करते हैं, सात दिन बाद उठकर आंदोलन की बात करते हैं। तो सात दिन बाद उठने के बाद वो जो आंदोलन की बात कर रहे हैं उनसे ये पूछिए कि आंदोलन किस चीज़ के लिए है।
जी।
या तो गिरफ्तारियां ना होती या पुलिस ने काम नहीं किया होता। तो राजनीतिक रंग देने के लिए उनको बेचारों को आंदोलन करना पड़ता है और करना चाहिए। ये एक विपक्षी पार्टी की मुख्य भूमिका भी है, अच्छी बात है कर रहे हैं।
तो विपक्षी की भूमिका में कौन है? कांग्रेस के साथ में तो दिक्कत ये रहती है पूरे देश के संदर्भ में, विपक्ष कम परेशान करता है, पार्टी के अपने लोग ही पर्याप्त हिसाब किताब चुकता कर लेते हैं।
नहीं, अभी हमारे
सुक्खू जी को इस प्रकार की परिस्थिति से गुजरना पड़ रहा है।
नहीं, मुझे तो कभी नहीं गुजरना पड़ा। मैं एक राज्य है जहां अभी तक हमने पूरा कैबिनेट का विस्तार नहीं किया।
जी।
एक राज्य है जहां लोग भारतीय जनता पार्टी के कुछ सोशल मीडिया में ऐसी खबरें, ऑपरेशन लोटस होने वाला, एक महीने तक हमने मंत्रिमंडल नहीं बनाया।
जी।
हमने ये सोचकर मंत्रिमंडल नहीं बनाया कि जो लोग जाना चाहते वो जाए।
जी।
और आज भी मैं कहता हूँ, हम इसलिए नहीं है कि हम उनको पकड़ के रखें, जिसके मन में भावना कांग्रेस की विचारधारा के प्रति है वो यहाँ रहे, जिसके मन में विचारधारा के प्रति नहीं है वो जाए। कोई एमएलए नहीं गया।
तो सुक्खू जी क्या कहते हैं, भाजपा ने ऑपरेशन लोटस चलाने की कोशिश नहीं की या कोशिश की सफल नहीं हुई?
नहीं, मेरा नहीं, हिमाचल प्रदेश में जनता इस चीज़ को पसंद नहीं करती। ये भारतीय जनता पार्टी के नेता भी जानते हैं और कांग्रेस के नेता भी जानते हैं। हिमाचल प्रदेश में इस प्रकार की परिस्थितियों में
आपका क्या कहने का आशय है, बाकी राज्यों में जो ऑपरेशन लोटस सो कॉल्ड होता है तो वहाँ की जनता पसंद करती है,
नहीं, छोटा राज्य है हमारा, हमारी संख्या कम है तो बड़ी जल्दी ये बातें फैल जाती है। मैं दूसरे राज्यों की बात नहीं कह सकता।
लेकिन जानने में दिलचस्पी है कौन ज़्यादा परेशान करता है सुक्खू जी को, जयराम ठाकुर जी या मुकेश अग्निहोत्री जी?
कुछ नहीं, आप वो सवाल पूछ रहे जिससे कोई परेशानी ही नहीं है।
आप सवाल पूछो कोई आपके पास तथ्य हो कि ये लोग आपको परेशान करते तो अच्छा होता। मेरे को तो नहीं, उनका अपना दायित्व है, उनका अपना दायित्व है।
मतलब जयराम ठाकुर भी आपको परेशान नहीं कर रहे। जी।
लोकतंत्र में वो विपक्ष के नेता है, उनको ये भूमिका अदा करनी है।
जी।
मुझे सत्ता पक्ष के नाते, मुख्यमंत्री के नाते एक भूमिका अदा करनी है।
जी।
मैंने अपने कार्य से लोगों को बताना है कि मैं ये कार्य कर रहा हूँ। वो अपने विरोध के द्वारा हमें ये गिनतियाँ गिनाएंगे कि आपकी ये गलती है, हम उसमें भी सुधार करते हैं।
लेकिन जयराम ठाकुर तो लगातार बयान देकर बताते हैं सुक्खू जी की प्राथमिकता में हिमाचल की जनता नहीं, एक परिवार है जो आपको परेशान नहीं कर रहे, उनके बयान तो ये हैं।
देखिए, मैं हमारे राष्ट्रीय नेता परिवार नहीं है।
जी।
अगर आप परिवार की बात कर ले तो भारतीय जनता पार्टी के कई परिवार के लोग अभी राष्ट्रीय राजनीति में हैं।
जी।
अब हमारी राज्य से ले लीजिए, धूमल साहब उनके मुख्यमंत्री, उनके बेटे अब कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं।
जी।
ऐसे कई उदाहरण हैं। राजनाथ सिंह जी रक्षा मंत्री, उनके बेटे भी वो है।
जी।
तो राहुल गांधी जी का नाम लेकर राजनीतिक रोटियां और उन्हें बदनाम करके जो लोग सेकना चाहते हैं, वो अपनी राजनीति को कर इस तरह से दोहराना चाहते हैं ताकि वो अपनी राजनीतिक दुकानदारी को चला सके। मैं ये कहता हूँ कि हर एक पार्टी का अपना एक नेता होता है, उसकी एक सोच होती है। ये राहुल गांधी जी को कोई प्रधानमंत्री की कुर्सी का लालच नहीं है। प्रधानमंत्री की कुर्सी तो डॉक्टर।